Good morning students. तो आज हम 8th class Sanskrit का फोर्थ लेसन करेंगे। तो ये है चतुर्थ पाठ, चौथा पाठ, सदैव पुरतो निदेहि चरणम। सदैव मीन्स सदा, पुरतो आगे, निदेही बढ़ाना या रखो, चरणम चरण, सदा आगे ही कदम रखो। तो इसका पहला श्लोक है, चल चल पुरतो निदेहि चरणम सदैव पुरतो निदेहि चरणम गिरिशिखरे ननु निज निकेतनम विनेव यानम नगारोहणम बलम सुकीयम भवति साधनम सदैव पुरतो निदेहि चरणम। अर्थात चल चल का होगा चलो चलो, चलो चलो आगे कदम रखो, सदा आगे ही कदम रखो। निश्चय ही पर्वत की चोटी पर अपना निवास है। यान के बिना ही पर्वत पर चढ़ना है, अपना बल ही आगे बढ़ने का साधन हुआ करता है, इसलिए सदैव आगे ही कदम बढ़ाओ। इसमें कवि ने हमें हमेशा आगे बढ़ते रहने की प्रेरणा देते हुए कहा है कि हमेशा हमें चलते ही रहना चाहिए, आगे की तरफ चलते ही रहना चाहिए, चाहे हमारे पास साधन हो या ना हो, लेकिन हमें हमेशा मार्ग से लक्ष्य तक पहुंचने का प्रयास करते रहना चाहिए। दूसरा श्लोक है, पथि पाषाणाः विषमाः प्रखरा हिंस्रा पशवः परितो घोरः सुदुष्करं खलु यद्यपि गमनं सदैव पुरतो निदेहि चरणम। अर्थात रास्ते में उबड़ खाबड़ तीखे नुकीले पत्थर हैं, चारों ओर हिंसक पशु हैं, यद्यपि वहां पहुंचना बड़ा कठिन है, परंतु सदा आगे ही कदम बढ़ाओ। हमारा जो लक्ष्य होता है वो हमें आसानी से नहीं प्राप्त होता है। हमारा लक्ष्य प्राप्त करने में हमेशा रुकावटें आती हैं, लेकिन हमें फिर भी अपना लक्ष्य प्राप्त करना है और हमें हमेशा आगे बढ़ते रहना है। तीसरा श्लोक और आखिरी श्लोक है इस पाठ का, जही ही भीतिम भज भज शक्तिम विदेही राष्ट्रे तथा अनुरक्तम कुरु कुरु सतम धये स्मरणम सदैव पुरतो निदेहि चरणम। अर्थात भीति होता है भय, जही ही भीतिम भय को छोड़ दो, शक्ति को ही भजो, शक्ति का ही जप करो तथा राष्ट्र के प्रति अपना प्रेम बनाए रखो। अपने लक्ष्य का बार बार स्मरण करो और सदा ही आगे कदम बढ़ाओ। तो छात्रों, ये था हमारा आज का चौथा पाठ Sanskrit.
बहुत ही अच्छा पाठ है ये ये हमेशा हमें आगे बढ़ते रहने की ही प्रेरणा देता है। तो अभी इसके हम question answer करेंगे। स्टूडेंट, आप वीडियो को पॉज करके स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, क्योंकि अगर मैं सारे एक्सप्लेन करूँगी तो वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी। और ये है इस लेसन का आखिरी प्रश्न, और अभी इसके अनुवाद देख लेते हैं। और ये है इसका चौथे क्वेश्चन का आ पार्ट। ये हैं आपके वाक्य बनाइए।
आप वीडियो पॉज करके इसके स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा ताकि आपको पढ़ने में आसानी हो।
ये है इसका दूसरा अनुवाद और ये है इसका आखिरी अनुवाद। तो स्टूडेंट, I hope आपको ये पार्ट अच्छे से समझ आ गया होगा। तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, वीडियोस को लाइक भी करें और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर भी करें। साथ में Bell icon जरूर प्रेस कर लीजिएगा ताकि मैं जब भी इसका नेक्स्ट लेसन अपलोड करूं तो उसकी जो नोटिफिकेशन है वो आप तक सबसे पहले पहुंचे। तो thank you, thanks for watching, have a good day, stay safe, stay healthy, take care.